तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को भी बनाना है पापड़, लेकिन बहुत सी प्रॉब्लम्स आ रही है, नहीं बना पा रहे हैं, फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं, नहीं प्रॉपर रेसिपी पता है, तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ suji ke papad की बहुत ही आसान सी रेसिपी, जो कि इसको कोई भी बना सकता है। तो मैं इसमें सारी टिप्स और ट्रिक्स आपके साथ share krungi, आपको क्या करना है क्या नहीं करना है वो सब भी बताऊँगी। तो फ्रेंड्स बने रहें इस वीडियो में, आपको इस वीडियो में पूरी प्रॉपर रेसिपी मिलेगी suji ke papad बनाने की। तो देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी सूजी ली थी। तो प्रॉपर एक कटोरी या एक कप, आप जिस भी चीज़ से मेजर करना चाहते हैं वो ले लें। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी सूजी ली है। उसके बाद से लेंगे एक जार, आप मोटी वाली बारीक वाली कोई सी भी सूजी ले सकते हैं। और उसके बाद से इसको डालेंगे जार में, ट्रांसफ़र करेंगे और जितनी हमने सूजी ली थी उतना ही हम पानी लेंगे। तो इस डो को बनाने के लिए, मतलब सूजी के बैटर को बनाने के लिए हमको टोटल सात कप पानी की आवश्यकता है। तो देखिए, एक कटोरी पानी मैं पहले यहाँ पे डाल दूँगी। सेम जिस कटोरी से सूजी ली थी उसी कटोरी से एक कप पानी एक कटोरी पानी डालिए। उसके बाद इसको पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी पानी डाला और इसको पीस लिया है। तो देखिए किस तरीके से कितना बढ़िया बैटर बन गया है ये। और ये बिल्कुल भी दानेदार नहीं रहना चाहिए, एकदम अच्छे से पेस्ट टाइप का बन जाना चाहिए। देखिए किस प्रकार से ये बन गया है। अगर आप लोगों को दरदरा फील हो तो फिर दोबारा से इसको एक बार और पीस सकते हैं। तो देखिए मैं आप में इसको टेक्सचर दिखा रही हूँ आपको, मैंने दो बार इसको पीस के तैयार कर लिया है। और उसके बाद से इधर हम लेंगे एक बाउल और बाउल में हम सारे बैटर को ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए, और इसमें अलग से बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है, हमें टोटल सात कप पानी चाहिए। तो वो मैं बताऊंगी कैसे कैसे डालना है। तो हमने एक कटोरी पानी का इस्तेमाल यहाँ पे कर लिया है और थोड़ा सा पानी हमने उसी एक कटोरी में से थोड़ा सा बचा था तो मैंने वापस डाला जार में और इसको पूरा बैटर अच्छे से निकाल लिया। तो अभी तक हमारा एक कटोरी पानी यूज़ हुआ है। रेशियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसका पूरा ध्यान रखिए। और उसके बाद से इसको अच्छे से फेंट लेंगे। तो इसको अच्छे से फेंटना है। देखिए मैं यहाँ पे आपको कंसिस्टेंसी दिखा दे रही हूँ इसकी, हमको इसी प्रकार का चाहिए। तो अब बस अब हम इसको अच्छे से फेंट लेंगे। तो इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद से अब करते हैं अपना अगला प्रोसेस। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पतीला लिया था, आप कुछ भी कढ़ाई या पतीला या कुछ भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने टोटल छः कप पानी डाला है, मतलब जो कटोरी लेती उसी कटोरी से टोटल छः कटोरी पानी डाला है। तो देख सकते हैं आप लोग काउंट कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे टोटल सिक्स कटोरी पानी डाला है। उसके बाद से हम इसको रखेंगे गैस पे और यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच नमक। और क्योंकि पापड़ बनने के बाद से वो सूख जाता है, श्रिंक हो जाते हैं, जिसकी वजह से नमक ज़्यादा लगने लगता है। तो आप लोग उसी हिसाब से नमक कम ज़्यादा डालें, मतलब कम ही डालें, ज़्यादा ना डालें, नहीं तो ज़्यादा एक्स्ट्रा हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा।
और उसके बाद से देखिए नमक ऐड किया था हमने यहाँ पे, थोड़ा सा जीरा ऐड किया था, कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे, थोड़ा धनिया डालेंगे। तो ये सब चीज़ें मुझे अच्छी लगती है पापड़ में, इसलिए मैं डाल रही हूँ। आप लोग को अगर कोई चीज़ पसंद नहीं हो तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। और उसके बाद से यहीं पे हम अपना बैटर भी ट्रांसफ़र कर लेंगे और फिर इसको मिक्स करेंगे। देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर दिख रहा है देखने में ये। और अब हमको इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो जिस वक्त आप सूजी का बैटर ऐड करते हैं उस वक्त फ्लेम को ऑफ़ कर दें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ने चाहिए। और अगर हो सके तो इसमें आप किसी और की हेल्प ले लें कि वो बैटर को डालें और आप तुरंत तुरंत इसको चलाते जाएं। नहीं चलाएंगे तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। देखिए तो क्योंकि मैंने पहले बैटर को ट्रांसफ़र किया उसके बाद से इसको मिक्स किया तो उसकी वजह से थोड़ी सी गुठलियाँ आ गई थी हमारे बैटर में। तो इसलिए मैं आप लोग को बता रही हूँ कि आप लोग ऐसा ना करें। और उसके बाद से फिर इसको खूब अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और देखिए धीरे धीरे इस तरीके से गाढ़ा होने लगेगा। तो ये प्रॉपर हो चुका है, मैंने आपको दिखाया किस तरीके से। जब आप करछी को उल्टा करेंगे उस पर कोई निशान बना के देखेंगे तो जुड़ेगा नहीं आपस में, वो अलग अलग ही रहेगा। तो हम समझ जाएंगे कि हमारा बैटर पूरा हो गया। उसके बाद से इधर आएंगे और यहाँ पे गरम गरम ही जब बैटर रहेगा तभी हम यहाँ पे पापड़ बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पन्नी जो शीट होती है ना वो बिछा ली थी और उसके बाद से देखिए इस तरीके से इसको आराम से फैलाते जाएंगे। तो इसकी कंसिस्टेंसी का बहुत आप लोग ध्यान रखें। जब आप स्पैचुला को उल्टा करके लाइन ड्रॉ करेंगे तो आपस में जुड़ेगी नहीं, तो समझ जाएगा हमारा जो बैटर है वो प्रॉपर तैयार हो गया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने थोड़ी सी देर कर दी इसको चलाने में, मैंने थोड़ी सी देर कर दी जिसकी वजह से क्या हुआ, छोटे छोटे से गुठलियाँ इसमें हो गई थी, लेकिन मैं उसको निकाल दूँगी इस तरीके से पापड़ बनाने के बाद से। देखिए तो मैं इसलिए आप लोग को बता रही हूँ कि आप लोग ये गलती ना करें, किसी की हेल्प लेकर के आप इसको करें। और उसके बाद से देखिए मैंने बहुत सारे पापड़ बना के तैयार कर लिए हैं फ्रेंड्स। तो देखा आप लोगों ने कितना आसान था इसको बनाना। आपके उस बैटर में भी अगर गुठलियाँ पड़ जाती हैं तो उसको निकाल दें, क्योंकि गुठली वाला जो होता है पापड़ खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ना देखने में ये। तो जस्ट इसी के बगल में मैंने यहाँ पे चावल के पापड़ भी बनाए थे, तो इसकी रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। इस पर भी मैंने सारी टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ इसकी रेसिपी भी शेयर की हुई है। तो हमारे सूजी के जो पापड़ हैं वो थोड़े से येलोइश टाइप में हैं और हमारे जो चावल के पापड़ हैं वो एकदम वाइट वाइट बन के तैयार हुए हैं। तो इसकी भी एकदम परफेक्ट रेसिपी मैं आप लोग के साथ share krungi, प्लीज़ जा कर के ज़रूर देखें। और देखिए यहाँ पे हमारे जो सूजी के पापड़ हैं सूख के पूरे तैयार हो गए। तो ये मैक्सिमम दो दिन लगता है इसको सुखाने में, तो दो दिन लग गया था मुझे। जिस दिन मैंने डाला था शाम को बनाए थे, उसके बाद अगले दिन पूरा एक दिन पूरा लगा, फिर उसके अगले दिन शाम को मैं आपको दिखा रही हूँ, मतलब टोटल दो दिन लग गए थे। और ये अब अच्छे से क्रिस्पी हो गया है। तो देखिए इसी प्रकार का चाहिए हमें। बहुत अच्छे से सूख गया। जब सूख जाएगा तो इसका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा और डार्क हो जाएगा।
तो बस अब ये अच्छे से सूख चुका है। तो अब हम आपको इसको तल के दिखाएंगे। और फ्रेंड्स इसमें मैं एक ये भी चीज़ दिखाऊंगी कि इसमें से ना कुछ ऐसे हैं जो कि प्रॉपर नहीं सूखे हैं, तो उसको मैं छोड़ दूंगी। देखिए कुछ कुछ ऐसे हैं जो नहीं सूखे, बाकी तो सारे अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं। अब मैं यहाँ पे लेके आई थी इसको तलने के लिए। तो अब हम रखेंगे इधर एक कढ़ाई और उसके बाद से ये देखिए तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसको एक एक करके डाल के तल लेंगे अच्छे से। तो देखिए डालने के बाद से किस तरीके से अच्छे से फूल जा रहा है और बहुत ही क्रिस्पी बना है ये। तो इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है फ्रेंड्स, इसको हाई फ्लेम पे ना करें वरना ये जल जाएगा और टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा खाने में। तो देखिए मैंने इसको तल लिया, तल के निकाल लूँगी और इसी प्रकार से दो दो तीन तीन डाल के हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये तेल में डालते ही किस तरीके से उठ करके आ रहा है और साइज भी पहले से बड़ा हो जा रहा है। तो आप लोगों को भी इसी तरीके से इसको फ्राई करना है और जो जो टिप्स मैंने दी है उसी प्रकार से आप बनाइएगा, आपकी सूजी के पापड़ भी बहुत बढ़िया बनेंगे। तो देखिए कितने अच्छे से क्रिस्पी हो गया है ये। इसी प्रकार से मैं सारे तल करके निकाल लूँगी। तो अगर आप लोग जब चिप्स को फ्राई कर रहे हैं उस टाइम पे आपका तेल अगर पूरा प्रॉपर गर्म नहीं होगा तो ये अच्छे से नहीं फूलेगा, इसलिए आपका ऑयल पूरा प्रॉपर गर्म होना बहुत ज़रूरी है। और अगर बहुत ज़्यादा हाई हीट पे रहेगा तो भी पापड़ जल जाएंगे, बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे खाने में। तो एकदम लो टू मीडियम फ्लेम पे करके इसको बढ़िया से फ्राई कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स इसी प्रकार की बहुत सारी रेसिपीज़ मेरे चैनल पे पहले से अवेलेबल हैं, प्लीज़ एक बार जा कर के ज़रूर देखें। और अगर मेरी रेसिपीज़ आप लोग को पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो ये प्रोसेस ज़रूर करें फ्रेंड्स, ताकि हम जो भी रेसिपीज़ अपलोड करें वो आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। तो ये लीजिए फ्रेंड्स तैयार है हमारे सूजी के पापड़ बनके। देखिए कितने क्रिस्पी लग रहे हैं ना देखने में। तो सच में गाइस बहुत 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 अच्छे बने थे ये। देखिए आप लोग को देख के अंदाज़ा लग रहा होगा कि कितने अच्छे से फ्राई भी हुए हैं ये और कितने क्रिस्पी भी हैं ये। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आप लोगों को मेरी रेसिपी। और अगर मेरी रेसिपी ट्राई करते हैं तो फीडबैक शेयर करना ना भूलें। देखिए मैं यहाँ पे तोड़ के दिखा रही हूँ आपको, देखिए कितने आराम से ये टूट रहा है, कितना क्रिस्पी हुआ है ये। तो मेरे तोड़ने के तरीके से आप लोग को पता लग रहा होगा कि कितना ज़्यादा क्रिस्पी क्रिस्पी बना है हमारा पापड़। तो ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग भी इसी तरीके से बनाइएगा, ट्राई करिएगा और प्लीज़ मेरे साथ फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। जो टिप्स हमने आपके साथ शेयर की है उससे कोई बिगनर भी इसे, इस रेसिपी को आराम से बना सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। कुछ टिप्स को फॉलो कर लीजिएगा, जैसे कि जब आप सूजी का बैटर डालें तो आप बहुत केयरफुली डालें, उसको हैंडल कर सकें तब डालें। हो सके तो किसी की हेल्प ज़रूर लें, जिससे क्या होगा आप मिक्स करते जाएंगे तो गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। और ऊपर से जब हमारा बैटर को आप पीस के तैयार करते हैं, मतलब सूजी के बैटर को जब पीस के तैयार करते हैं उस टाइम पे आप उसको बहुत अच्छे से फेंट लें, एक ही डायरेक्शन में फेंटे। तो ये दो तीन टिप्स थी फ्रेंड्स, इसको फॉलो करेंगे तो आपके चिप्स भी बहुत अच्छे बनेंगे।
और फ्राई करते टाइम बहुत ध्यान रखें कि आपका ऑयल जो है ना ज़्यादा हाई हीट पे होना चाहिए, ना ज़्यादा लो होना चाहिए। तो मीडियम फ्लेम पे उसको अच्छे से गर्म करें, फिर आप इसके तल करके तैयार करें। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।